हमारे गिव अवे कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करें और Gizmo India YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आने वाली सारी वीडियोस और गिव अवेज की जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचे। ओप्पो ने अपने Reno series के अंदर दो नए स्मार्टफोन्स को लॉन्च कर दिया है, जिनमें शामिल है Oppo Reno 5 और Oppo Reno 5 Pro। ये दोनों ही स्मार्टफोन्स 5G smartphone है, जिसमें से Oppo Reno 5 mid range phone है और Oppo Reno 5 Pro flagship phone है। इसे हम ट्रू फ्लैगशिप तो नहीं कह सकते क्योंकि जो ट्रू फ्लैगशिप फोन है Reno series का वो लॉन्च होने वाला है 24 दिसंबर को, जिसका नाम है Oppo Reno 5 Pro Plus। इस वीडियो में हम बात करेंगे Oppo Reno 5 Pro के बारे में, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Oppo Reno 5 Pro में दिया गया है 6.55 inch full HD plus OLED display, जो आता है कर्व्ड साइड एजेस के साथ। ये स्मार्टफोन में हमें देखने मिलता है 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ साथ इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर। लेकिन इस फोन में कौन सा ग्लास प्रोटेक्शन यूज किया गया है ये अब तक ओप्पो ने क्लियर नहीं किया है। अगर कोई स्मार्टफोन कंपनी किसी चीज को छुपा रही है, इसका मतलब वो बताने लायक नहीं है। हो सकता है इस फोन में हमें लो क्वालिटी का डिस्प्ले प्रोटेक्शन देखने मिले। Reno 5 Pro में दिया गया है 4350 mAh की बैटरी, जो 65 वाट फास्ट चार्ज भी सपोर्ट करता है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि ये बैटरी थोड़ी कम पड़ गई है क्योंकि स्मार्टफोन आता है 5G connectivity और 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाले डिस्प्ले के साथ, जो नॉर्मल से थोड़ा ज्यादा बैटरी कंज्यूम करता है। तो इस फोन में थोड़ी ज्यादा बैटरी होनी चाहिए थी। Reno 5 Pro एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन है और इसमें फ्लैगशिप प्रोसेसर भी यूज किया गया है, लेकिन ये स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर नहीं है। ये स्मार्टफोन में यूज किया गया है मीडियाटेक का Dimensity 1000 plus processor, जो आता है माली G77 GPU के साथ। और इस फोन में हमें देखने मिलता है अप टू 12 GB LPDDR4X RAM, जो आता है up to 256 GB UFS 2.1 internal storage के साथ, जिसे आप एक्सपांड नहीं कर सकते क्योंकि स्मार्टफोन में SD card slot ही नहीं है। मुझे ये बात बिल्कुल पसंद नहीं है जिस तरह से स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरर्स SD card को अपने स्मार्टफोन से बाहर कर रहे हैं, जिस तरीके से उन्होंने 3.5 mm ऑडियो पोर्ट को भी निकाल दिया। क्या आजकल के स्मार्टफोन में हमें SD card की जरूरत नहीं है? क्या बिना SD card के भी हमारा काम चल सकता है? मेरे हिसाब से तो SD card slot होना चाहिए, चाहे वो हाइब्रिड क्यों ना हो। जिसे एक्सपांड करना है वो करेगा, जिसे एक्सपांड नहीं करना है वो नहीं करेगा। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताएं। जहां तक सॉफ्टवेयर की बात आती है, ये स्मार्टफोन अप टू डेट है क्योंकि स्मार्टफोन में यूज किया गया है एंड्रॉइड का लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉइड 11, जो आता है कस्टम UI colour OS 11.1 के साथ। कैमरा डिपार्टमेंट में ये स्मार्टफोन आपको बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा क्योंकि ये स्मार्टफोन आता है क्वाड रेयर कैमरा सेटअप के साथ, जिसमें शामिल है 64 मेगापिक्सल का मेन सेंसर, 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle sensor, 2 megapixel का मैक्रो सेंसर और 2 मेगापिक्सल का मोनो सेंसर। और सेल्फी के लिए भी इसमें दिया गया है 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। कनेक्टिविटी की बात करें तो स्मार्टफोन में आपको वो सारे चीजें देखने मिलेगी जो एक फ्लैगशिप स्मार्टफोन में होनी चाहिए, जैसे USB Type C port, dual 5G का सपोर्ट, Wi-Fi 6, Bluetooth 5.1, NFC और GPS। बाकी फ्लैगशिप स्मार्टफोन की तरह इसमें भी हमें 3.5 mm ऑडियो पोर्ट नहीं देखने मिलता है। बिल्ड क्वालिटी और ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो स्मार्टफोन बना है ग्लास मेटल सैंडविच डिजाइन पर, जिसका मतलब ये स्मार्टफोन के फ्रंट और बैक में हमें ग्लास देखने मिलता है और बीच में हमें देखने मिलता है एल्यूमिनियम बॉडी। ये स्मार्टफोन के ग्लासेस में लो क्वालिटी प्रोटेक्शन यूज की गई है और इस फोन में किसी भी तरीके का वाटर प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है, तो आपको ये स्मार्टफोन थोड़ा संभल के यूज करना होगा।
Oppo Reno 5 Pro आता है तीन कलर वेरिएंट में, जिसमें शामिल है ग्लिटर ब्लू, अरोरा ब्लू और मिडनाइट ब्लैक। और ये स्मार्टफोन आता है दो स्टोरेज और रैम वेरिएंट में, जिसकी प्राइस है कुछ इस तरह। 8 GB RAM with 128 GB internal storage की चाइना में प्राइस है 3399 युआन, जिसकी इंडिया में प्राइस हो सकती है 36,000 के आसपास। और जिसका दूसरा वेरिएंट है 12 GB RAM with 256 GB internal storage, उसकी चाइना में प्राइस है 3799 युआन, जिसकी इंडिया में प्राइस हो सकती है लगभग 40,000 के आसपास। तो अब वक्त आ गया है आपको बताने का कि मैं इस फोन के बारे में क्या सोचता हूँ। ये फोन वैसे तो बहुत ही अच्छा स्मार्टफोन है कुछ कमियों के साथ, जैसे इस फोन के ग्लासेस में लो क्वालिटी प्रोटेक्शन यूज की गई है, किसी भी तरीके का वाटर प्रोटेक्शन नहीं दिया गया है, स्टोरेज को आप एक्सपांड नहीं कर सकते हैं और इस फोन में 3.5 mm ऑडियो पोर्ट भी नहीं है। लेकिन बहुत सारे अच्छी चीजें भी है इस फोन में, जैसे इसका डिस्प्ले, पावरफुल प्रोसेसर, बहुत ही अच्छा कैमरा और अप टू डेट कनेक्टिविटी। इस फोन को Gizmo India की तरफ से मिलता है थम्स अप। अगर ये स्मार्टफोन इंडिया में 35 से 40 हज़ार की प्राइस रेंज में लॉन्च होता है और आपको इस प्राइस रेंज में कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप इस फोन को जरूर कंसीडर कर सकते हैं। तो यही था Oppo Reno 5 Pro smartphone. आपको ये फोन कैसा लगा और आप इस फोन के बारे में क्या सोचते हैं नीचे कमेंट में जरूर बताएं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे स्ट्रॉन्ग, बी डिफरेंट।